Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? तो current affairs and development issues के लेक्चर टेन में स्वागत है आप सबका। तैयारी ज़ोरों शोरों से कर रहे होंगे सब लोग, पेंडेमिक चल रहा है पर चिंता नहीं करनी है, हमने घर पे रहना है और पूरे ज़ोरों शोरों से तैयारी करते रहना है। Current affairs and development issues मैंने पहले भी बताया कि ये लेक्चर सिर्फ epfo के बच्चों के लिए नहीं, अगर आप State services जैसे haryana civil services के बच्चे हो या फिर आप यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सिविल आईएएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या सीडीएस, सीएपीएफ, एनडीए किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, तो ये current affairs and development issues आपके लिए बहुत ज़्यादा काम के हैं, तो आपने इनको फॉलो करना है। ठीक है, प्रोसेस वही रहेगा, क्वेश्चंस आएंगे, समझेंगे क्वेश्चन को, खुद से वीडियो पॉज करके आपने आंसर करने की कोशिश करनी है, then उसका सोल्यूशन देखेंगे डिटेल में। ओके, एंड एक क्वेरी जो बच्चों की जैसे कॉल्स पर भी मुझसे पूछे बच्चों ने, व्हाट्सएप पर भी, कमेंट में भी कि सर क्या ये current affairs सफिशिएंट हैं epfo के एग्जाम के लिए? तो देखो, सफिशिएंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कुछ भी नहीं होता। Current affairs अगर आपने कहीं से पढ़े हैं, अगर आपने रेगुलरली न्यूज़पेपर पढ़ा है या कोई मैगजीन फॉलो की है किसी इंस्टीट्यूट की, उसके बाद अगर आप ये MCQ सॉल्व कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको एक एडेड एडवांटेज है, क्योंकि आप एक बार पढ़ चुके हो और फिर आपकी रिवीजन हो रही है। ठीक है, जो MCQs मैं फॉर्म कर रहा हूं, अब आपको प्रोसेस बता देता हूं। ये लेक्चर टेन है और ये सारे के सारे दस के दस लेक्चर आपके, अ, जनवरी मंथ से हैं 2021। जो मैं प्रोसेस फॉलो कर रहा हूं वो क्या प्रोसेस रहेगा मैं आपको एक बार बता देता हूं। अभी एग्जाम की कोई epfo की डेट नहीं है, तो हम पहले जनवरी, फेब, मार्च और अप्रैल को अब जल्दी से जल्दी खत्म करने की कोशिश करेंगे। जब हमारे जनवरी, फेब, मार्च, अप्रैल 2021 के कवर हो जाएंगे, चार महीने कवर हो जाएंगे, फिर हम पीछे चलना शुरू कर देंगे। हम दिसंबर को पकड़ लेंगे, नवंबर को पकड़ लेंगे और अक्टूबर को पकड़ लेंगे। ठीक है, ये तीन मंथ्स करेंगे और इससे हमारे सेवन मंथ्स ऑलमोस्ट हो जाएंगे। और फिर आप ये लेकर के चलो कि अगर आपका पेपर जून जुलाई, जुलाई में होता है या अगस्त में होता है तो अप्र-, अप्रैल के बाद मई और जून के current affairs भी हम कवर कर लेंगे। तो इस तरह से टेन मंथ्स के क्वेश्चंस जो है मैं आपको कवर करा दूंगा। अब आप ये देखो, अभी तक ऑलरेडी टेन लेक्चर्स जनवरी मंथ से हो चुके हैं जिसमें हम सेवन एट टेन क्वेश्चंस करते हैं। तो आप एवरेज भी पकड़ के चलो तो हमने एटी नाइन्टी क्वेश्चंस बड़े आराम से जनवरी मंथ से ऑलरेडी कर लिए हैं और अभी चार पांच लेक्चर और आ जाएंगे जनवरी मंथ से। तो अल्टीमेटली आप ये लेकर के चलो वन फिफ्टी टू टू हंड्रेड क्वेश्चंस आपके हर मंथ से मैं कवर कराने की कोशिश करूंगा। और हर क्वेश्चन जो मैं कवर कराता हूं उसमें जो थ्योरी होती है वो भी इतनी हम डिटेल में करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको मैक्सिमम एडवांटेज मिले। एक क्वेश्चन में से आपके तीन से चार क्वेश्चंस की जो इंफॉर्मेशन है वो कवर करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो ये एक डाउट ताकि जो बच्चे बार-बार पूछ रहे थे इसीलिए इसको यहां पर हमने क्लियर किया है। चलिए अब शुरू करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला question, consider the following statements about Thiruvalluvar. अब आप कहोगे कि सर तिरुवल्लुवर को आप कहां से ले आए, ये तो एंशिएंट मिडिवल इंडिया का पार्ट हो गया, इन मॉडर्न इंडिया हम कर रहे हैं। लेकिन देखो ये current affairs में कहीं ना कहीं तिरुवल्लुवर के बारे में कुछ ना कुछ हर साल आता ही आता है।
ठीक है, क्यों आता है वो भी आपको अभी बताएंगे जब सोल्यूशन देखेंगे। तो तिरुवल्लुवर से रिलेटेड दो स्टेटमेंट आपको गिवन है। Classic Tamil language text Thirukkural was written by Thiruvalluvar. दूसरा, वल्लुवर कोटम टेम्पल जो चेन्नई में है वो बिल्ट किया गया है in the memory of Thiruvalluvar. आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, ये आपको बताना है। One only, two only, both D, यानी कि पहला गलत है, दूसरा गलत है, दोनों स्टेटमेंट्स गलत हैं, या इनमें से कोई भी गलत नहीं है। आपको गलत स्टेटमेंट बताना है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, यूपीएससी का जब आपके हाथ में पेपर आता है सबसे पहले ये करेक्ट नॉट करेक्ट देख लेना है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा डुबाता है बच्चे को। ठीक है, देखो अब इस केस में आंसर क्या होगा, इस केस में आंसर होगा option D, neither one nor two, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट्स सही हैं। ठीक है, फैक्चुअली दोनों स्टेटमेंट सही है, पर हमसे नॉट करेक्ट पूछा गया है, यानी कि कौन सी स्टेटमेंट गलत हमें बतानी थी, तो दोनों गलत नहीं है, तो आंसर डी हो जाएगा। अब अगर इसकी जगह नॉट करेक्ट की जगह यहाँ पर करेक्ट लिखा होता, सेम क्वेश्चन सिर्फ अगर मैं नॉट करेक्ट की जगह करेक्ट कर देता तो आंसर सी हो जाता, क्योंकि दोनों करेक्ट हैं। ठीक है, तो बच्चे इस तरह से कई बार क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट से, ऊपर वाला नीचे नॉट करेक्ट करेक्ट नहीं पढ़ते हैं ध्यान से, और आते हुए क्वेश्चन को गलत कराते हैं, उस चीज से हमने बचना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये न्यूज में क्यों रहता है हर साल, क्योंकि जो तिरुवल्लुवर डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है 15 january 2021 को, तो ये हर साल न्यूज में आ ही जाता है। ठीक है, प्राइम मिनिस्टर या कोई इंपॉर्टेंट मिनिस्टर कुछ ना कुछ पोस्ट जो है वो अपग्रेड कर देते हैं, अपडेट कर देते हैं ट्विटर पर या कहीं पर भी, तो ये ऑटोमेटिकली आपके current affairs का पार्ट बन गया। ठीक है, तो तिरुवल्लुवर जो थे तमिल पोएट एंड फिलोसोफर थे। ऑलराइट, तिरुवल्लुवर डे की बात अगर हम देखें 1935 से 17 या 18 मई को इसको सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, और अब जो प्रेजेंट टाइम्स हैं तो 15 16 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। पहले 17 18 मई को सेलिब्रेट किया जाता था, अब 15 या 16 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु में। और पोंगल सेलिब्रेशंस जो तमिलनाडु में होती हैं उनका पार्ट ये रहता है। तिरुवल्लुवर की अगर हम बात करें, also called Valluvar, was a Tamil poet saint. ठीक है, कल्चरल एंड मॉरल आइकन इनको माना जाता है तमिलनाडु का। ओके, एंड कुछ लोग जो है तिरुवल्लुवर को हिंदू कंसिडर करते हैं, कुछ लोग जैनिज्म से ट्रेस करते हैं बैकग्राउंड, लेकिन जो द्रविडियन ग्रुप ऑफ पीपल है वो कहते हैं कि he was just a saint और उन्होंने कास्ट सिस्टम को जस्ट पूरी तरह से डिसमिस कर दिया था। ओके, जो इंपॉर्टेंट वर्क है तिरुवल्लुवर का, दैट इज तिरुकुरल, ये एक तमिल लिटरेचर है, अराउंड 1330 कपलेट्स हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि कितने कपलेट्स हैं। थ्री पार्ट्स में इस बुक को डिवाइड किया गया है, धर्मा, अर्था और कामा। ठीक है, इतना डिटेल में भी आपको जाने की जरूरत नहीं है अगर आप epfo की प्रिपरेशन कर रहे हो। सिविल का अगर कोई बच्चा वीडियो देख रहा है तो ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन पता रहेगी तो ठीक रहेगा। तिरुवल्लुवर यूनिवर्सिटी वेलोर डिस्ट्रिक्ट में तमिलनाडु में बनाई गई है, गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु ने बनाई अक्टूबर 2002 में। उसके अलावा तिरुवल्लुवर टेम्पल भी है जो आपका चेन्नई में है, ओके, जिसमें एक काफी बड़ा ऑडिटोरियम भी है which is one of the largest auditorium, ठीक है। तो ये भी सेकंड पॉइंट भी अपना ठीक था, ठीक है। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन न्यूज़पेपर में क्योंकि कवर थी, इसीलिए हमने यहाँ पर क्वेश्चन जो है यहाँ पर इसको उठा लिया है, ठीक है जी। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। Consider the following statements. Nagi Nakti bird sanctuaries is located in Bihar. अब फिर से कंफ्यूज नहीं होना कि सर ये ज्योग्राफी टाइप के क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हो, बताएंगे current affairs से लिंक करेंगे सब कुछ, चिंता मत करें। नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी बिहार में है। दूसरी कह रहा है कि Kalrav bird festival was recently held at the Nagi Nakti bird sanctuaries. Okay, आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, इस बार आपसे करेक्ट पूछा गया है। ऑल राइट, देखो एक चीज और आपने ध्यान में रखनी है, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट होता है या आपको ऐसा लगता है सर आपने गलत पढ़ा दिया, देखो इंसान होते हैं टीचर सारे, जितने भी टीचर हैं, सिर्फ मैं नहीं, जितने भी टीचर हैं सारे टीचर इंसान होते हैं। और अगर कोई टीचर क्लेम कर रहा है कि उसको सब कुछ आता है या उसने सब कुछ सही पढ़ाया है तो वो गलत है, वो आपको बेवकूफ बना रहा है, ठीक है। कई बार क्या होता है माइंड में स्लिप ऑफ टंग हो जाता है या कोई चीज गलत बोल दी होती है, हमें पता भी नहीं चल रहा होता कि हमने गलत बोल दी है, ठीक है। तो आपने बता देना है कमेंट सेक्शन में उसको कि सर ये चीज आपने गलत बताई, या कुछ समझ नहीं आता तो वो भी कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर देना है, ठीक है जी। तो करेक्ट स्टेटमेंट आपने बताना है, दोनों स्टेटमेंट्स इसमें करेक्ट हैं। नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी बिहार में लोकेटेड है और रिसेंटली जनवरी मंथ में एक कालरव बर्ड फेस्टिवल जो है ऑर्गेनाइज किया गया था इस बर्ड सेंचुरी के अंडर, ठीक है। एक बार थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। तो पहला स्टेट लेवल बर्ड फेस्टिवल है ये बिहार का, नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी एरिया में सेलिब्रेट किया जाता है, थ्री डे एक इवेंट रहता है। जो ये नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी है, बेसिकली यहाँ पर दो डैम है, एक है नागी डैम और एक है नाकटी डैम, लेकिन ये दो सेंचुरीज इतने क्लोज हैं कि इनको as a one bird area he consider किया जाता है। और ये जो नागी नाकटी बर्ड एरिया है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि यहाँ पर बहुत सारे आपको indigenous species of birds as well as migratory birds जो विंटर्स में Eurasia, Central Asia, Arctic Circle, Russia, northern China से इंडिया में माइग्रेट करते हैं, उनकी स्पीशीज यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। ओके, चलिए थर्ड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Consider the following statements once again. प्रधानमंत्री जीवन योजना aims to boost research and development in the 2G ethanol. प्रधानमंत्री जीवन योजना जो है वो 2G ethanol की जो हम बातें करते हैं कि फ्यूल के साथ हम एथेनॉल को मिक्स कर सकें ताकि एक तो इंडिया का इंपोर्ट डिपेंडेंस कम हो सके, दूसरा हम क्लीनर फ्यूल को प्रमोट करना चाहते हैं। दूसरा statement, in India the current permissible level of blending is 20%, कि अभी हम 20% ब्लेंडिंग अलाउ करते हैं फ्यूल में, ठीक है, 20% ब्लेंडिंग। तो इसमें से आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट पूछा गया है आपसे, one only, two only, both या फिर नीदर। देखो इस तरह के क्वेश्चंस अगर करंट अफेयर फॉलो किए हुए हैं, पढ़े हुए हैं एक बार, तो सॉल्व करने ज्यादा आसान रहते हैं। अगर नहीं पढ़े हुए तो कोई बात नहीं, MCQ सॉल्व कर लेंगे, आंसर देख लेंगे, उसके बाद याद हो जाएगा अपने को, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन ए, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, प्रधानमंत्री जीवन योजना।
का जो एम है कि कैसे टू जी एथेनॉल में रिसर्च एंड डेवलपमेंट को देश के अंदर बूस्ट किया जा सके। दूसरा स्टेटमेंट क्यों गलत है? क्योंकि अभी करंटली 20% ब्लेंडिंग अलाउड नहीं है। ये टारगेट है कि हम 2025 तक 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग के ऊपर चले जाएं। अभी के लिए नहीं है, अभी तो कम है, ठीक है। तो सोल्यूशन इसका एक बार देख लेते हैं। तो न्यूज में क्यों था? क्योंकि जो आपका department of food and public distribution है उसने अभी एक मॉडिफाइड स्कीम पब्लिश की है कि किस तरह से फाइनेंशियल असिस्टेंस एक्सटेंड की जाएगी कंपनीज को जो फर्स्ट जनरेशन एथेनॉल प्रोड्यूस कर रहे हैं। अल्टीमेट एम क्या है कि कैसे ब्लेंडिंग टारगेट जो है वो इंक्रीज किए जाएं एथेनॉल के पेट्रोल के साथ। अगर हम एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम की बात करें तो जैसे कि मैंने बताया एथेनॉल ब्लेंडिंग में क्या है कि हम कैसे पेट्रोल के साथ एथेनॉल को ब्लेंड कर सकें। तो टारगेट जो सरकार ने रखा है कि हम 2025 तक 20% एथेनॉल ब्लेंड करना शुरू कर दें, यानी कि अगर एक लीटर पेट्रोल है उस एक लीटर पेट्रोल में 80% फ्यूल होगा जो गैसोलीन पेट्रोल होगा और 20% एथेनॉल रहेगा। क्लीन एनर्जी को भी प्रमोट करेगा और इंपोर्ट डिपेंडेंस भी कम करेगा। करंट जो परमिसिबल लिमिट है, करंटली सरकार क्या कहती है कि आप अप टू 10% एथेनॉल जो है वो ब्लेंड कर सकते हो फ्यूल के साथ करंटली, ठीक है। इंडिया ने 5.6% ब्लेंडिंग का टारगेट अचीव किया था 2019 में, करंट परमिसिबल लिमिट 10% और 20% 2025 तक, इसीलिए आपका सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत हो गया था, ठीक है जी। जीवन योजना की अगर बात करें 2019 में ये स्कीम शुरू की गई थी और इस स्कीम का एम क्या था कि कैसे एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया जा सके देश के अंदर कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बूस्ट किया जा सके, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जीवन योजना ये आपने ध्यान में रख लेना। होमवर्क क्या है, आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये जी वन क्या स्टैंड करता है, ये जो एब्रीविएशन है इसका क्या मतलब है, ये बताना है आपने कमेंट सेक्शन में, ठीक है जी। चलो, which of the following reports, report based question. देखो रिपोर्ट बेस्ड क्वेश्चन मैं इकोनॉमी में जब वीडियोस देता हूँ, इकोनॉमी की वीडियोस में भी कवर करता रहता हूँ और करंट में भी कवर करता रहता हूँ, क्योंकि यूपीएससी के पिछले सालों के जितने पेपर उठाओगे रिपोर्ट के ऊपर कोई ना कोई क्वेश्चन वो पूछ लेते हैं और डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि ये रिपोर्ट कौन निकालता है, वो रिपोर्ट कौन निकालता है। रिपोर्ट्स के ऊपर एक वीडियो भी बनाऊंगा मैं, ठीक है। सिंगल एरिया में हम सारी रिपोर्ट्स कवर करेंगे। Now which of the following reports are published by United Nations Environment Programme, UNEP? Option state, statement one है एमिशन गैप रिपोर्ट, स्टेटमेंट टू है ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक, स्टेटमेंट थ्री है इन्वेस्ट इनटू हेल्दी प्लैनेट। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Option A one and three only, option B two and three only, option C one and two only and option D one two and three. कौन सी रिपोर्ट यूनेप पब्लिश करता है?
आंसर यहाँ पर डी होगा, ठीक है। तीनों की तीनों रिपोर्ट्स जो हैं वो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम निकालता है। तो यूनेप के बारे में एक बार देख लेते हैं, और न्यूज में इसीलिए था क्योंकि अभी, अ, एक रिपोर्ट जो है यूनेप ने इनमें से निकाली थी, एमिशन रिपोर्ट थी, ठीक है। तो फिफ्थ जून 1972 को एस्टैब्लिश किया गया था। फंक्शन क्या है कि किस तरह से ग्लोबल एनवायरनमेंट एजेंडा सेट किए जा सके, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट किया जा सके, ठीक है जी। Major reports, emission gap report, global environment outlook, frontiers, invest into healthy planet, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं, आपको याद होनी चाहिए। मेजर कैंपेन्स जो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम चलाता है, beat pollution, UN 75, world environment day जो आपका फिफ्थ जून को सेलिब्रेट किया जाता है, वाइल्ड फॉर लाइफ, और हेडक्वार्टर्स कहां पर है, नाइरोबी, कीनिया। तो ये कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है रिलेटेड टू यूनेप, पता रहेगा तो सही रहेगा। चलिए fifth question, which country, direct factual question है, which country has the world's largest transnational community as per UN DESA's international migration 2020 report, ठीक है। तो ये रिपोर्ट अभी यूनाइटेड नेशंस ने निकाली थी, इंटरनेशनल माइग्रेशन 2020 रिपोर्ट। तो इस कंट्री, अ, इस रिपोर्ट के हिसाब से कौन से देश की लार्जेस्ट ट्रांसनेशनल कम्युनिटी है? ट्रांसनेशनल कम्युनिटी का क्या मतलब हो जाता है कि किस देश के लोग सबसे ज्यादा हैं जो बाकी के अब, अ, देशों में रह रहे हैं। फॉर एग्जांपल इंडिया से कितने टोटल लोग हैं जो रेस्ट ऑफ द कंट्रीज में रह रहे हैं, यूएस, कनाडा, चाइना, जो भी है, ठीक है। तो आंसर यहां पर क्या होगा? यहां पर आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, अपना प्यारा हिंदुस्तान, ठीक है जी। तो इंटरनेशनल माइग्रेशन रिपोर्ट जिसको आपके United Nations Department of Economic and Social Affairs ने रिलीज किया है, उसके हिसाब से 2020 में अराउंड 18 मिलियन जो लोग हैं वो इंडिया, जो 18 मिलियन इंडिया के जो लोग हैं वो इंडिया से बाहर रह रहे हैं, that is they are living outside the country of their birth, ठीक है। तो इंडिया की जो है लार्जेस्ट ट्रांसनेशनल कम्युनिटी है। इंडिया के बाद अगर हम देखें तो मैक्सिको एंड रशिया आता है, फिर चाइना, फिर अरब रिपब्लिक आ जाता है, सीरियन अरब रिपब्लिक, पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अपने को इंडिया का पता होना चाहिए, ठीक है जी। और अगर हम टोटल देखें तो लो एंड मिडिल इनकम जो कंट्रीज हैं, they have hosted about 80% of the world's refugees and asylum seekers. तो जो low and middle income countries हैं उस-, उनमें सबसे ज्यादा रेफ्यूजीज और असाइलम सीकर्स आपको देखने को मिलते हैं, ये भी इस रिपोर्ट में लिखा गया है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में वो डायरेक्टली ये फैक्ट आपसे पूछ सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अ, नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें, अगेन फैक्चुअल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है आपसे, Which portal was launched by Union Minister Harshvardhan to provide information on various domains including engineering, agriculture, veterinary, in January 2021? थोड़ा बैंक टाइप का क्वेश्चन है, उसी तरह से मैंने इसको फ्रेम किया है क्योंकि हमें फैक्ट्स भी कवर करने हैं। देखो मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूँ, यूपीएससी का आजकल कुछ भरोसा नहीं है, फैक्चुअल क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछता है, तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी करने हैं, फैक्चुअल भी करने हैं, छोड़ना कोई नहीं है, ठीक है ना। तो कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है स्पेशली ताकि इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर या वेटरनरी से रिलेटेड जो भी रिसर्च हो रही है देश के अंदर वो उस पोर्टल के ऊपर डाल दिया जाएगा, ठीक है जी। अक्षय ऊर्जा पोर्टल, गति portal, Bhuvan Panchayat version, national innovation portal, कौन सा पोर्टल है वो, क्या नाम है उसका? तो उसका नाम है आपका option D, national innovation portal. Alright, so doctor Harshvardhan is your union minister of science and technology. उन्होंने ये पर्टिकुलर पोर्टल जो है वो लॉन्च किया है। इस पोर्टल को डेवलप किसने किया है? National innovation foundation of India ने, जो एक ऑटोनॉमस बॉडी है under the department of science and technology. Okay, चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो का, and a important one, important question है ये। ओपन स्काईज ट्रीटी दो कंट्रीज के बीच में क्या प्रोवाइड करती है कि राइट फॉर एयरलाइंस, जो एयरलाइंस होती हैं, to offer international passenger and cargo services, open skies treaty. Second है ओपन स्काईज एग्रीमेंट, ठीक है, पहला ओपन स्काईज ट्रीटी के बारे में लिखा है, दूसरा ओपन स्काई एग्रीमेंट के बारे में लिखा है, दोनों अलग चीजें हैं। Allows a member state to undertake surveillance on any part of the host nation. Open sky treaty क्या कहता है कि जो भी ओपन स्काई एग्रीमेंट क्या कहता है कि जो भी मेंबर्स हैं इस एग्रीमेंट के, उनको परमिशन मिल जाती है कि वो सर्वेलेंस कर सकें, जासूसी कर सकें, सर्वे कर सकें on any part of the host nation. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है? देखो अब इसके अंदर क्या है, ये दोनों स्टेटमेंट जो है आपके गलत हैं, तो आंसर यहाँ पर डी होगा क्योंकि ये उल्टे लिखे हुए हैं, ठीक है। जो ओपन स्काईज एग्रीमेंट से रिलेटेड लिखा हुआ है वो ओपन स्काईज ट्रीटी का पार्ट है, और ओपन स्काईज ट्रीटी में जो लिखा हुआ है वो ओपन स्काईज एग्रीमेंट है, तो रिवर्स करके ये स्टेटमेंट बना दिया गया है। एक बार डिटेल में समझ लेते हैं। सबसे पहले न्यूज में क्यों था? न्यूज में क्यों था? क्योंकि रशिया ने अभी ओपन स्काईज ट्रीटी से विड्रॉ कर लिया है, क्योंकि और रशिया ने क्या बोला है कि क्या कारण है विड्रॉ करने का, क्योंकि यूएसए ने ऑलरेडी इस ट्रीटी से विड्रॉ कर लिया है, ठीक है। तो ओपन स्काई ट्रीटी अगर हम देखें क्या है, यूएसए ने इसको पहली बार प्रपोज किया था 1955 में, कोल्ड वॉर का समय था, तो कोल्ड वॉर सिचुएशन को थोड़ा हल्का करने के लिए यूएसए ने इसको प्रपोज किया था, एंड अल्टीमेटली 1992 में ये ट्रीटी साइन की गई थी नेटो मेंबर्स के बीच में, और जो फॉर्मर वॉर्सो कंट्रीज थी, जब यूएसएसआर हुआ करता था तो नेटो कंट्रीज थी, यानी कि जो यूएस और, अ, यूएस के पार्टनर्स थे, और वॉर्सो में आपके रशिया और रशिया के पार्टनर्स थे, तो दो ये दो गुट बने हुए थे जो आपस में कोल्ड वॉर में पार्टिसिपेट कर रहे थे, ठीक है। तो नेटो और वॉर्सो ने, अ, जो कंट्रीज थी वो 1992 में उन्होंने इसको साइन किया और अल्टीमेटली 2002 में ये इफेक्ट में आ गया। इसमें ओपन स्काई ट्रीटी में क्या लिखा गया है, ओपन सर्वेलेंस की बात की गई है। ओपन सर्वेलेंस में क्या आ गया कि कोई भी मेंबर स्टेट है, फॉर एग्जांपल यूएस है, यूएस अगर रशिया की किसी टेरिटरी के ऊपर सर्वेलेंस करना चाहता है, सर्वेलेंस कैसे होगी, यूएस का जो प्लेन है या यूएस का जो एयरक्राफ्ट है वो रशिया की टेरिटरी के ऊपर से जाएगा और वो पिक्चर्स वगैरह क्लिक कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी पार्ट के ऊपर। लेकिन पहले ये करने से पहले यूएस को रशिया की परमिशन लेनी पड़ेगी कि हाँ हम ऐसे सर्वेलेंस जो है वो करने आ रहे हैं, ठीक है, और रशिया परमिशन देगा उसके बाद ही यूएस ऐसा कर सकता है, ठीक है जी। तो इसमें इमेजिंग इक्विपमेंट, फोटोग्राफी या ये सब आप कर सकते हो, और साथ ही साथ रशिया ये भी बोल सकता है यूएस को कि ठीक है आप सर्वेलेंस के लिए आ सकते हो, लेकिन आपका जो प्लेन होगा उसमें हमारा भी एक रिप्रेजेंटेटिव रहेगा, ठीक है जी। उसके अलावा स्ट्रैटेजिक इंफॉर्मेशन शेयर करने की बात हो जाती है कि जो भी इंफॉर्मेशन गैदर कर रहा है, फॉर एग्जांपल यूएस ने कोई इंफॉर्मेशन गैदर की, अब इसमें फॉर एग्जांपल एक यूएस है, एक रशिया है और पांच सात दस कंट्रीज हैं इस एग्रीमेंट के अंदर, इस ओपन स्काईज ट्रीटी के अंदर। यूएस ने रशिया के ऊपर सर्विलेंस के लिए भेजा और वो वापस आ गया, तो यूएस ने जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की वो उसको बाकी के जो मेंबर्स हैं उनके साथ भी इंफॉर्मेशन शेयर करनी पड़ेगी, सारे मेंबर्स को बताना पड़ेगा कि हाँ हमने ये ये जो है वहां से डाटा कलेक्ट किया है। ओके, दोनों यूएस और रशिया इसके सिग्नेटरीज थे, पर अब पहले यूएस इससे बाहर हो गया, फिर रशिया इससे बाहर हो गया। इंडिया कभी भी इस ट्रीटी का मेंबर नहीं था, ये आपने याद रखना है, ठीक है जी। अगर अब हम ओपन स्काई एग्रीमेंट की बात करें तो ये तो सिंपल सा एग्रीमेंट है। इसमें क्या होता है, दो देश अपने आप में एक बायलेटरल एग्रीमेंट साइन करते हैं कि एयरलाइन इंटरनेशनल पैसेंजर्स या कार्गो सर्विसेज किस तरह से प्रोवाइड करेंगी, उसकी नेगोशिएशंस में होता है, ठीक है। तो ये सिविल प्रोग्राम रहता है बेसिकली ओपन स्काईज एग्रीमेंट में। Open skies treaty basically military है, मिलिट्री एग्रीमेंट आप कह सकते हो उसको, और ये एक सिविल एग्रीमेंट होता है, ठीक है। जैसे अगर आप देखो यूएई और इंडिया ने अभी रिसेंटली इंटरेस्ट एक्सप्रेस किया था कि वो ओपन स्काईज एग्रीमेंट साइन करें, ठीक है। तो इन दोनों चीजों में डिफरेंस होता है, ओपन स्काईज ट्रीटी और ओपन स्काईज एग्रीमेंट। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं दोनों के अंदर, तो आपने वो नहीं होना अब, ठीक है जी। चलिए यहाँ पर हमारे ये सेवन क्वेश्चंस जो हैं वो खत्म होते हैं। आई होप आपको मज़ा आया होगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। कोई भी अगर डाउट हो या कुछ कहना चाहते हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। अ, कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई डाउट हो तो आप व्हाट्सएप करें nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, ठीक है जी। और मेल कर सकते हैं SEEKHSHA at the rate Gmail dot com पर। ओके, सो अभी के लिए वीडियो को यहाँ पर रोकते हैं, मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए all the best and bye bye.